पनोर्म कुरूप जो सोचता है वो करता है पर वो चीजे नजर नहीं आई है जो एक खुसी होती है सरकार बनाने की वो किसी के चेहरे पर नजर नहीं आ रही है कई मामलों को ले करके कहा जा रहा है कभी भी पेजपसा हुआ है तो वहीं एक बात और खूब चर्चा का विशय बनी हुई है कि नितिश कुमार ने आगरह कुछ और किया था और हुआ कुछ और है इन सारी बातों को ले करके अब जब की चर्चाएं हैं और चर्चाओं को ले करके कहीं कहीं ऐसा भी देखा जा रहा है कि बातों में दम भी नजर आ रहा है एक तरफ तो ये कहा जा रहा था कि 28 तारीक को जब सपत ग्रहन होगा तो उसमें कई अलग अलग पाटी के नेता भी सपत ग्रहन करेंगे उससे पहले सारा खेल हो जाएगा लेकिन आपको बता दे कि पेंच कहां फंसा हुआ है ये भी बात आप अच्छी तरह से जानते हैं हमने आपको खबरों के मादन से बताया है कि विधान सभा अध्यक्ष अभी भी जिस तरह से अडे हुए हैं डटे हुए हैं अवद बिहारी चौधरी ने साफ कर दिया है और एक तरफ से आप समझ लीजिए कि ये बाते भी लगबग क्लियर है कि अब जो इस्थिती सामने नहीं है वो फ्लोर टेस्ट तक बने रहेंगे और कई तरह की संभावनाओं पर विचार चल रहा है एक तरफ जहां नई-नई सरकार बनाने वाले नितीश कुमार और भार्ते जन्ता पार्टी संभावनाओं पर विचार कर रहे हैं तो वहीं दूसी तरफ राष्ट्य जन्त बदल सकते हैं उनको हैदराबाद ले जाया गया है खबरों के माद्धम से हमने आपको ये भी बताया कि उन्हें हैदराबाद में क्यों ले जाया गया है ये बाते हम बता तो रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस कह रही है कि वो नई सरकार बनी है इसलिए एक साथ घुमने गया है इन सारी बातों से अलग अब नितीश कुमार के पास option क्या है तो एक तरफ जहां ये नजर आ रहा है कि अगर majority साबित कर लेते हैं तब भी नितीश कुमार और भारते जंता पार्टी आगे संतुष्ट नहीं रहेंगे क्योंकि दोनों में ताना तानी और रस्ता कसी शुरू हो चुकी है अब बता दें आपको कि इन सारी बातों को लेकर के जहां एक तरह मंत्री मंडल के बटवारे में जिस तरह की बाते देखने को सामने मिली बिल्कुल उसी अंदाज में अब मंत्री परिशत के सदस्यों को लेकर के भी खीचतान चल रही है भाजपा के कई चेहरे है कि नितीश कुमार पसंद नहीं करते हैं और उसे मंत्री मंडल में सामिल नहीं करना चाहते हैं तो वहीं आपको बता दें कि कहा ये जा रहा है कि जब फ्लोर टेस्ट की बारी आएगी तो नितीश कुमार अपने हाथ खड़े करने वाले हैं भारत्य जन्तापाटी अब क्या कर सकती है जब जदियू के लोग ही इधर उधर हो जाएंगे हलाकि भारत्य जन्तापाटी पर यह दबाव है कि वो सरकार को कैसे बचाएगी इन सभी के बीच आपको बता दें कि लगतार चर्चाय चल रही है कि जदियू के कई ऐसे विधायक हैं जो फ्रेम से बाहर हैं इनमें कई समाज के हैं तो कई अन्य समाज के लोग हैं जो लगतार उपेक्षा का सिकार होते आ रहे हैं आपको बता दें कि जदियू में अभी भी नितिश कुमार के कमान समालने के बाद भी सब कुछ यथा इस्थिति नहीं हुई है कई नेताओ को ले करके लोगों में रोस है और कई नेताओं से लोग परिशान भी हैं उनके साथ और उनको आगे देख करके कई लोग अपना मूड बदल सकते हैं पहले भी इस बात की चर्चा चल रही थी कि जदियू के कई विधायक हैं जो आर जेडी और लालू परसाथ के संपर्क मे ककी है उसमें सभी जानते है कि लालू परशाथ और कॉंग्रेस किसी भी तरह का समझोंता भारते जन्ता पार्टी से नहीं कर सकते हैं ऐसी स्थिति में जो लोग भारते जन्ता पर्टी के चान करना चाहते हैं उनके लिए एक रास्ता हो Сकता है भी जीतन लामाजी के बयान बहुत कुछ कहानि कह रहे हैं अब ऐसी स्थिति में लालू पर साथ क्या करेंगे यह अलग बात है लेकिन नितीश कुमार को दिल्ली तलब किया गया है और प्रधान मंतिर नरेंद्र मोदी से उनकी मुलाकात होनी है कहा तो यह जा रहा है कि नितीश कुमार कई option लेकर के वहा टेस्ट होता है बिजान सवा भंग होता है बहुमत साबित करते हैं या फिर राष्टपति सासन लगाने की नौबत आती है ये सारे ही ओप्सन इस बात की तरफ इशारक कर रहे हैं कि सरकार अभी पूरी तरह से सुरक्षित नहीं है लालू पर साथ क्या खेल करेंगे ये तो आ लालू परसाथ जटका दे चुके हैं अब ये भी बात चल रही है कि एंडिये में भी लालू परसाथ के सुपचिंतकों की कमी है ऐसे में क्या होगा नितीश कुमार का ये भी देखना कहीं न कहीं एक अलग तरह की बात होगी नितीश कुमार एंडिये में आये हैं तब से ए पर्थान मंत्री नेरंद मोदी की मुलाकात के बाद क्या निकल करके सामने आता है इंतजार कीजिए हमारी नजर पूरी तरह से बनी हुई है बहुत बहुत धन्यवाद पनोर्म करोप जो सोचता है वो करता है अगर वीडियो पसंद आई अरोवा बिहार के राजनी और बिहारियत से स्वरुकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक 816-7000 धन्यबाद